आदरणीय साथियों नमस्कार, आपका मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। साथियों, आज हम कक्षा दस विषय विज्ञान का एक lesson Plan का नमूना या सैम्पल कह सकते हैं हम लेकर के आए हैं। तो आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ऊपर लिखा हुआ है आदर्श पाठ योजना, एक तरफ लिखा है कक्षा दस विषय विज्ञान, विषय अम्ल एवं क्षारक, उप विषय अम्ल के प्रकार व गुणधर्म, और दूसरी तरफ लिखा विद्यार्थियों की औसत आयु चौदह से पंद्रह साल होती है। आपको पता है दसवीं कक्षा के बच्चों की अवधि चालीस मिनट प्लस चालीस मिनट, दो कालांश। अधिगम प्रतिफल आप क्या लिखोगे इसमें? छात्र अम्ल और क्षारक के बारे में जानने में सक्षम होंगे। छात्र पदार्थ को उनके स्वाद के अनुसार अम्ल और क्षारक के रूप में पहचानने में सक्षम होंगे। छात्र अम्ल को खनिज अम्ल और कार्बनिक अम्ल के रूप में वर्गीकृत करने में और उनके गुणों को सूचीबद्ध करने में सक्षम होंगे। छात्र अम्ल और क्षारक की मान्यता के लिए लिटमस टेस्ट आयोजित करने में सक्षम होंगे। छात्र वैज्ञानिक आविष्कारों के बा-, बारे में जानने के लिए पहल कर सकेंगे। छात्र निर्णय लेने और समस्याओं को हल करने के दौरान तर्क के साथ दैनिक जीवन में रसायन विज्ञान की अवधारणा को लागू करने में सक्षम होंगे। अधिगम के उद्देश्य क्या रहेंगे? तो सबसे पहला उद्देश्य होता है ज्ञान के उद्देश्य। छात्र पदार्थों को अम्ल और क्षारक के रूप में पहचानने में सक्षम होंगे। दूसरा है अर्नि-, अर्हेनियस अवधारणा के अनुसार अम्ल और क्षारक को पहचानेंगे। बोध उद्देश्य क्या होंगे? छात्र यह समझने में सक्षम होंगे कि अम्ल पदार्थ वे होते हैं जो आयनीकरण पर H plus S three O plus ion प्रदान करते हैं। छात्र स्रोतों के आधार पर खनिज अम्ल और कार्बनिक अम्ल के रूप में अम्ल को अलग करने में सक्षम होंगे। अनुप्रयोग उद्देश्य, छात्र दैनिक जीवन के अनुभव में अम्ल की अवधारणा को लागू करने में सक्षम होंगे, जैसा कि एक्वारेजिया का उपयोग दैनिक जीवन में प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल की अवधारणा को लागू कर सकेंगे। इसके बाद में है कौशल उद्देश्य। छात्र अम्ल और क्षारक में अंतर के लिए परीक्षण करने में सक्षम होंगे। अम्ल की रासायनिक विशेषताओं की गतिविधियों का प्रदर्शन कर सकते हैं। इसके बाद में है व्यवहार संबंधी उद्देश्य। छात्र अम्ल और क्षारक तथा अम्ल के प्रकार के बारे में जानने में सक्षम होंगे। सामान्य उद्देश्य क्या हैं? छात्रों के बीच वैज्ञानिक योग्यता और अवलोकन विकसित करना, छात्रों के बीच सोच, तर्क और कल्पना की शक्ति विकसित करना, छात्रों के बीच रचनात्मकता और रुचि विकसित करना, वैज्ञानिक कौशल विकसित करने और उन्हें दैनिक जीवन में लागू करने का अवसर प्रदान करना। तो इसके लिए हमें अधिगम संसाधन की जरूरत पड़ेगी, वो है सामान्य चौक, ब्लैक बोर्ड, झाड़नी यानी डस्टर, विशिष्ट सामग्री आधारित लिटमस पत्थर चाहिए, चार्ट जो अम्ल को प्रबल और दुर्बल अम्ल के रूप में सारणीबद्ध करता है, खनिज अम्ल और कार्बनिक अम्ल का उनके स्रोतों के साथ चार्ट, विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों की पावर पॉइंट प्रस्तुति जो छात्रों को उनके बीच अम्ल और क्षारक को पहचानने में मदद करेगी। गतिविधियों को कम कर, गतिविधियों को करने के लिए उपकरण, स्टैंड, शंक्वाकार फ्लास्क, परखनली, कीप, कॉर्क, वाहिका नली आदि। गतिविधियों के लिए रसायन, दानेदार जिंक, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, मोमबत्ती, कैल्शियम कार्बोनेट, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, चूने का पानी। शिक्षण के तरीके आप किस तरीके से करते कर सकते हैं? व्याख्यान, सह प्रदर्शन विधि, करके सीखना विधि। अनुमानित पूर्व ज्ञान। यह अनुमानित है कि छात्रों को इस तथ्य के बारे में ज्ञान है कि चींटी के काटने, मधुमक्खी के काटने से दर्द होता है जो उनमें अम्ल की उपस्थिति के कारण होता है, और खट्टे फल, टमाटर, दही जैसे कि खाद्य पदार्थ का स्वाद उनमें अम्ल की उपस्थिति के कारण खट्टा है। पूर्व ज्ञान परीक्षण। विषय का परिचय देने के लिए शिक्षक कक्षा में एक पावर पॉइंट प्रस्तुति दिखाएगा जिसमें विभिन्न प्रकार की वस्तुओं जैसे दही, नींबू, नारंगी, मधुमक्खी, चींटी, साबुन, खाने का सोडा, डिटर्जेंट आदि के बारे में जानकारी होगी और छात्रों को उन्हें अम्ल और क्षारक के रूप में पहचानने के लिए कहा जाएगा। शिक्षक द्वारा निम्नलिखित परिचयात्मक प्रश्न भी पूछे जाएंगे। क्रम संख्या एक तरफ, बीच में शिक्षक का प्रश्न और आगे छात्र का जवाब। पहला प्रश्न पूछेगा शिक्षक, क्या आप जानते हैं कि चींटी के काटने के बाद हमें दर्द क्यों महसूस होता है? तो बच्चे कहेंगे चींटी के डंक में अम्ल होता है। दूसरा, क्या आप जानते हैं कि दही स्वाद में खट्टा क्यों होता है? तो बच्चे कहेंगे इसमें अम्ल होता है। तीसरा, क्या दही और चींटी के डंक में अम्ल समान होता है? तो बच्चे कहेंगे नहीं। चौथा है, चींटी के काटने और दही में मौजूद अम्ल का नाम बताइए। कोई जवाब नहीं आता बच्चों की तरफ से, तो टीचर विषय की घोषणा करेगा, कहेगा छात्रों को अंतिम प्रश्न का उत्तर देने में असमर्थ पाते हुए शिक्षक विषय की घोषणा करेगा। छात्रों, आज हम अम्ल और क्षारक शुरू करेंगे, अध्याय तीन, और अम्ल और उनके गुणों और प्रकार के बारे में जानेंगे। प्रस्तुति कैसे देगा शिक्षक की गतिविधि, बीच में छात्र की गतिविधि, फिर चौक बोर्ड का काम। पहले शिक्षक कहेगा अम्ल। अम्ल क्या है? अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं। तो छात्र की गतिविधि, अम्ल का स्वाद खट्टा होता है, विद्यार्थी अपनी नोटबुक में नोट करते हैं। और चौक बोर्ड का काम क्या है? अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं, टीचर लिखेगा। आगे है अम्ल की अरहेनियस अवधारणा। अरहेनियस अवधारणा के अनुसार अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो पानी में विघटन पर H plus या H three O plus ion देते हैं। बच्चा अपनी कॉपी में नोट डाउन करेगा, अम्ल पानी में विघटन पर H plus और H three O plus ion देते हैं। एक अम्ल को एक पदार्थ के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो जलीय विलयन में एक या एक से अधिक H plus और H three O plus ion छोड़ता है। ये बोर्ड पे लिखेगा टीचर। उदाहरण, अम्ल का उदाहरण दीजिए, तो बच्चे देंगे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल H C L H N O three आदि, और बोर्ड पे लिखेंगे, टीचर लिखेगा H C L H N O three H two S O four C S three C W H H two O C O three.
हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल। इस तरीके से बोर्ड पर टीचर लिखेगा। आगे है अम्ल के प्रकार। कार्बनिक और अकार्बनिक अम्ल स्रोत रासायनिक संरचना के आधार पर छात्र ध्यान से सुनेंगे और नोटबुक में नोट करेंगे। कार्बनिक अम्ल कौन से होते हैं? पौधों और जंतुओं में मौजूद अम्ल, उदाहरण के लिए लैक्टिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, ये कार्बनिक होते हैं। अकार्बनिक कौन से होते हैं? एक मिनट आगे चला गया। अकार्बनिक अम्ल चट्टानों और खनिजों से प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए H C L, H two S O four, H N O three, hydrochloric अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल। कार्बनिक अम्ल के स्रोत या तो पौधे या जंतु होते हैं। टीचर कहेगा, छात्र ध्यान से सुनेंगे और नोटबुक में सारणी में नोट करेंगे। कार्बनिक स्रोत, कार्बनिक अम्ल स्रोत एसिटिक अम्ल, सिरका, दुग्धाम्ल दही के अंदर, साइट्रिक अम्ल खट्टे फल में, टोर्ट्रिक अम्ल इमली में, ऑक्जेलिक अम्ल टमाटर में। अकार्बनिक अम्ल के स्रोत खनिज और चट्टानों से प्राप्त होते हैं। उदाहरण क्या है? छात्र कहेगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, H two S O four जवाब देंगे। अकार्बनिक अम्ल कार, कार्बोनिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल आदि। प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल। प्रबल अम्ल पूर्ण विघटन, तो यहाँ पर प्रबलता के आधार पर प्रबल अम्ल कौन से होते हैं? वे अम्ल जो जलीय घोल में आयनों में पूरी तरह से विघटित हो जाते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल H C L, H two S O four, H N O three. छात्र ध्यान से सुनेंगे और नोटबुक में नोट करेंगे। उदाहरण H C L, H two S O four, H N O three. दुर्बल अम्ल वे अम्ल जो जलीय घोल में आयनों में पूरी तरह से विघटित नहीं होते। उदाहरण H two C O three carbonic अम्ल, C H three C W H acetic अम्ल। छात्र ध्यान से सुनेंगे और नोटबुक में नोट करेंगे। दुर्बल अम्ल अपूर्ण विघटन H two S O, H two C O three carbonic अम्ल, C H three C W H acetic अम्ल, H C double O H formic अम्ल। खनिज अम्ल आमतौर पर प्रबल अम्ल और कार्बनिक अम्ल दुर्बल अम्ल होते हैं। इसके बाद में अम्ल की प्रबलता। टीचर कहेगा ये एच प्लस आयन की संख्या से संबंधित है जो एक अम्ल घोल में छोड़ता है। उदाहरण आगे लिखेगा प्रबल अम्ल एच सी एल, दुर्बल अम्ल एसिटिक अम्ल यानी C three C W H. Board पे लिखेगा उदाहरण एच सी एल हमेशा प्रबल अम्ल होता है, भले ही यह तनु हो क्योंकि यह पानी में पूरी तरह से आयनों में विघटित होता है, और C S three C W H दुर्बल अम्ल होता है, भले ही अत्यधिक सांद्रित हो क्योंकि यह केवल थोड़ी सीमा तक आयनों में विघटित होता है। इसके बाद में टीचर अम्ल की सांद्रता, सांद्रता का अर्थ है किसी घोल में मौजूद पानी की मात्रा, तनु अम्ल और सांद्रित अम्ल। तनु अम्ल अम्ल की मात्रा पानी से कम होती है, सांद्र अम्ल अम्ल की मात्रा पानी से अधिक होती है। अम्ल के गुण, अम्ल के विभिन्न गुण होते हैं। अम्ल जलीय घोल में एच प्लस आयन देता है, अम्ल स्वाद में खट्टा होता है। क्या अम्ल बिजली का संचालन करता है? छात्र सुनेंगे और नोट करेंगे। अम्ल घोल में बिजली का संचालन करते हैं। अम्ल की प्रकृति क्या है? छात्र सुनेंगे और नोट करेंगे। अम्ल प्रकृति में संक्षारक होते हैं, उदाहरण के लिए सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल।
अम्ल का पता लगाने के लिए परीक्षण क्या है? लिटमस परीक्षण है। शुष्क एच सी एल या एच सी एल गैस अम्लीय है या नहीं, छात्र सुनेंगे और नोट करेंगे। नीला लिटमस पत्थर अम्ल की उपस्थिति में लाल रंग में बदल जाता है। एच सी एल गैस प्रकृति में अम्लीय नहीं है, केवल पानी में घोलने पर एच प्लस आयन छोड़ते हैं। शुष्क निर्जल अवस्था में एच प्लस आयनों को नहीं छोड़ते। तो इधर उपयोग में खनिज अम्ल का उपयोग, सल्फ्यूरिक अम्ल प्रयोगशाला में उद्योगों में उपयोग, एच ओ एस ओ फोर का उपयोग उर्वरकों, विस्फोटकों, सीसा भंडारक, बैटरी, पेंट, रंजक का निर्माण। किस रसायन को रसायनों के राजा के रूप में जाना जाता है? नाइट्रिक अम्ल। विद्यार्थी ध्यान से सुनेंगे। सल्फ्यूरिक अम्ल को रसायनों के राजा के रूप में जाना जाता है। प्रयोगशाला में उपयोग एच एन ओ थ्री का उपयोग टी एन टी, पिक्रिक अम्ल, डायनामाइट के निर्माण में किया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्रयोगशाला में उपयोग, एच सी एल के उपयोग क्लोराइड के निर्माण में, दवाओं के धातु की सतहों की सफाई में। एक्वारेजिया क्या है? सोने के गहनों को सफाई के लिए उपयोग किया जाता है। एक्वारेजिया मात्रा के अनुसार सांद्रित एच सी एल के तीन भाग और एच एन ओ थ्री के एक भाग का मिश्रण होता है। एक्वारेजिया का उपयोग विद्यार्थी ध्यान से सुनेंगे। इसका उपयोग सोने और प्लेटिनम जैसी निष्क्रिय धातुओं को घोलने के लिए किया जाता है। अम्ल की रासायनिक विशेषताएं। धातुओं के साथ अभिक्रिया। तनु अम्ल कुछ सक्रिय धातुओं से प्रतिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। तो यहाँ पर छात्र ध्यान से सुनेंगे और बोर्ड पे लिखेगा धातु प्लस तनु अम्ल, धातु लवण प्लस हाइड्रोजन। यहाँ पर दो समीकरण लिखे हुए, Z N plus H two S O four, Z N S O four बनता है, हाइड्रोजन गैस निकलती है। मैग्नीशियम प्लस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एम जी सी एल टू बनता है, हाइड्रोजन गैस निकलती है। गतिविधि छात्र बहुत रुचि के साथ गतिविधि देखेंगे और नोटबुक में नोट करेंगे। उपयुक्त प्रक्रिया में हाइड्रोजन गैस के प्रदर्शन का तरीका, प्रक्रिया और प्रेक्षणों को कलमबद्ध करेंगे। दानेदार जिंक के कुछ टुकड़ों को तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ शंक्वाकार फ्लास्क में रखा जाता है। फ्लास्क से गैस के तेज बुलबुले निकलते हैं, जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं। फ्लास्क के मुंह के पास एक जलती हुई मोमबत्ती लाई है। गैस तुरंत आग पकड़ लेती है और धमाके के साथ अधिक उज्ज्वल रूप से जलती है। निष्कर्ष प्रतिक्रिया के दौरान उत्सर्जित गैस हाइड्रोजन है। चूंकि हाइड्रोजन दहनशील है और धमाके के साथ जलता है। छात्र ध्यान से सुनेंगे और नोटबुक में नोट करेंगे। आगे है धातु ऑक्साइडों के साथ अभिक्रिया। छात्र ध्यान से सुनेंगे और टीचर है वो बोर्ड पर भी लिखेगा। धातु अम्ल धातु ऑक्साइडों के साथ प्रतिक्रिया करते हैं जो क्षारीय प्रकृति के होते हैं और लवण और पानी बनाते हैं। तो यहाँ पर इधर धातु ऑक्साइड प्लस अम्ल लवण प्लस पानी बनता है, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड प्लस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कैल्शियम क्लोराइड बनता है और एच टू ओ पानी बनता है। धातु कार्बोनेट और धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो धातु कार्बोनेट और धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अम्ल के साथ प्रतिक्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्सर्जित करते हैं और लवण बनाते हैं। छात्र बहुत रुचि के साथ गतिविधि देखेंगे और नोटबुक में प्रेक्षणों को कलमबद्ध करेंगे, मतलब नोट करेंगे। तो इस तरीके से बोर्ड पर अध्यापक जो है वो समीकरण लिखेगा। तो आगे है गतिविधि कैल्शियम कार्बोनेट तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की थोड़ी मात्रा एक प्रक्रिया मिश्रित करने पर तेज बुलबुलाहट के साथ त्वरित प्रतिक्रिया होती है। तो उत्सर्जित गैस चूने के पानी के से गुजारी जाती है तो ये तुरंत दूधिया हो जाता है। निष्कर्ष निष्कर्ष उत्सर्जित गैस कार्बन डाइऑक्साइड है। जब गैस को चूने के पानी से अधिक मात्रा के घोल से गुजारी जाती है तो दूधियापन गायब हो जाता है।
तो गृह कार्य निम्नलिखित तालिका में रिक्त स्थान भरें, अम्ल का नाम, सूत्र, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का, सल्फ्यूरिक अम्ल का, एसिटिक अम्ल का, फॉर्मिक अम्ल का, निम्नलिखित का मिलान करें तो यहाँ पर मिलान करना है। और आगे पेंट, पेट में बने बनने वाले गैस्ट्रिक जूस में अम्ल का नाम बताइए, अम्ल क्या है, अम्ल की अरहेनियस अवधारणा दें, आयतन के आधार पर एकारोजी की संरचना क्या है। तो इस तरीके से ये एक lesson Plan है जो आप तैयार कर सकते हैं। धन्यवाद।